वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं हमारे न्यू वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hello students, welcome to my channel Gautam की क्लास। तो आज मैं बीए फाइनल ईयर वालों के लिए दो हज़ार तेईस के पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चन पेपर का फुल सॉल्यूशन लेकर आया हूं। यहां पर आपका सब्जेक्ट है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। यहां पर आपका कोड है ए पाँच सौ चालीस। तो आज हम इस क्वेश्चन पेपर का फुल सॉल्यूशन देखेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको हमारे आने वाली न्यू वीडियो नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। तो ये बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, चीन की बेल्ट और रोड फोरम नीति का मुख्य उद्देश्य निम्न में से कौन सा है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर निम्न में से किन देशों का समूह सर्वाधिक लैंगिक समानता को बढ़ावा देने वाला है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर है Iceland, Norway, Sweden, New Zealand. Next है, संयुक्त राष्ट्र की महासभा द्वारा आयोजित महिलाओं पर विश्व सम्मेलन चतुर्थ सितंबर दो हज़ार बीस में किस स्थान पर हुआ? तो यहाँ पर option B Beijing right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सिद्धांतीकरण और व्यवहारवादी दृष्टिकोण का प्रारंभ कब हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन ए उन्नीस सौ पैंतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद है, यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर निम्न में से कौन सा कथन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संबंध में सही नहीं है? यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्यों के राजनीतिक व गैर राजनीतिक संबंधों का अध्ययन होता है, यह इसका गलत है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर पॉलिटिक्स अमंग the Nations निम्न में से किस लेखक की पुस्तक है? यहाँ पर option A Morgenthau right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस दार्शनिक का समूचा चिंतन यथार्थवाद का आधार देता है? यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, मैकियावेली। नेक्स्ट यहाँ पर यथार्थवादी उदारवाद का विचार निम्न में से किस दार्शनिक ने दिया? यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, जॉर्ज हर्ज। नेक्स्ट है, वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन क्षेत्र निम्न में से क्या है? यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, आतंकवाद, पर्यावरण, मानव तस्करी नियंत्रण, शरणार्थी व प्रवासियों की समस्या पर विचार। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर भूमंडलीकरण के बारे में निम्न में से कौन सा विकल्प गलत है? यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, सामाजिक संबंध राष्ट्र राज्यों तक सीमित है। नेक्स्ट यहाँ पर C E P comprehensive economic partnership agreement अक्टूबर दो हज़ार दस में किन देशों के बीच हुआ? यहाँ पर ऑप्शन सी भारत और जापान राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय शक्ति के चार तत्व निम्न में से कौन से हैं? यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, भूगोल, जनसंख्या, प्राकृतिक संसाधन और तकनीकी। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सौदेबाजी का सिद्धांत किसने दिया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी थॉमस सेलिंग।
नेक्स्ट नीति निर्धारण सिद्धांत का समर्थक कौन है? यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी राइट आंसर है। नेक्स्ट है शक्ति संतुलन से क्या अभिप्राय है? यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा कथन आदर्शवादी उपागम के बारे में असत्य है? यहाँ पर ऑप्शन ए यह शक्ति की राजनीति को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का स्थायी पक्ष मानते हैं। नेक्स्ट अंतर्राष्ट्रीय समाज सिद्धांत का परिवर्तन किसने किया? तो यहाँ पर option B Martin White right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है विश्व शांति के चौदह सूत्रों का प्रतिपादन किसने किया? तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा मिखाइल गोर्बाचोव। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर है उन्नीस सौ पैंतालीस। नेक्स्ट है उन्नीस सौ सतासी में भारतीय शांति सेना किस पड़ोसी देश में भेजी गई? यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका में। नेक्स्ट है लाल सेना निम्न में से किस देश की सेना को कहा जाता है? यहाँ पर ऑप्शन ए रशिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है वर्ष दो हज़ार एक में भारत के किस पड़ोसी देश में माओवादी आतंकवाद व्याप्त रहा? तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर है नेपाल। नेक्स्ट है स्टार वार्स योजना कब घोषित की गई? यहाँ पर ऑप्शन ए तेईस मार्च उन्नीस सौ तिरासी राइट आंसर है। नेक्स्ट है एशियन सिक्योरिटी प्लान का विचार किसने प्रस्तुत किया? तो यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति ब्रेजनेव ने। नेक्स्ट यहाँ पर नए और पुराने शीत युद्ध के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा नए और पुराने शीत युद्ध में कोई अंतर नहीं था। नेक्स्ट है पुराने शीत युद्ध के मुख्य पात्र निम्न में से कौन थे? यहाँ पर ऑप्शन ए अमेरिका और सोवियत संघ राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर शीत युद्ध शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर है बर्नार्ड बारूच। नेक्स्ट यहाँ पर साल्ट सेकेंड पर अमेरिका के साथ किसने हस्ताक्षर किए? यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर है सोवियत संघ। नेक्स्ट है सोवियत संघ में साम्यवादी क्रांति किसके नेतृत्व में हुई? तो यहाँ पर option B Lenin right answer है। नेक्स्ट है इटली में फासीवाद विचारधारा का जनक कौन था? यहाँ पर option C Mussolini right answer है। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर को लागू करने की घोषणा कब की गई? यहाँ पर ऑप्शन ए चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर कोलंबो समझौता उन्नीस सौ बासठ का संबंध निम्न में से किससे है? यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा भारत चीन सीमा विवाद। नेक्स्ट है गलवान घाटी में जून दो हज़ार बीस में किन दो देशों के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई? यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर है भारत और चीन। नेक्स्ट है मैकमोहन लाइन किन दो देशों के बीच सीमा निर्धारण करती है? तो यह भारत और चीन के बीच करती है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में छह मॉडल की अवधारणा किसने प्रस्तुत की? तो यहाँ पर option B Kaplan right answer हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर किस व्यवस्था में राज्य एक दूसरे को ध्वस्त करने की समान सामर्थ्य रखते हैं? यहाँ पर ऑप्शन बी वीटो व्यवस्था राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देतांत का अर्थ है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी तनाव में शिथिलता, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है ओ आई सी क्या है? तो यह मुस्लिम देशों का एक संगठन है। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए पंद्रह सदस्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सात पश्चिमी देशों का समूह कहलाता है, तो यह जी सेवन कहलाता है। नेक्स्ट है ब्रिटेन के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? तो यहाँ पर option B Rishi Sunak right answer है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा कारक किसी देश की विदेश नीति को गहराई तक प्रभावित करता है? यहाँ पर ऑप्शन ए संस्कृति राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सार्क की स्थापना निम्न में से किस वर्ष में हुई? यहाँ पर ऑप्शन बी उन्नीस सौ पिचासी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक के लिए सब और सब के लिए एक, ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के निम्न में से किस चिंतक ने कहा? यहाँ पर ऑप्शन बी मार्गेनथाउ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है एक ध्रुवीय व्यवस्था का प्रारंभ कब से हुआ? यहाँ पर ऑप्शन डी उन्नीस सौ नब्बे इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी कथन असत्य है। नेक्स्ट है यहाँ पर पूर्वी और पश्चिमी जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन बी तीन अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर new development bank N D B की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई? तो यहाँ पर option A BRICS right answer है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा देश दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में न्यू डेवलपमेंट बैंक का चौथा सदस्य बना? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इजिप्ट। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा द्वारा किस देश को मानवाधिकार परिषद से अप्रैल दो हज़ार बाईस में निलंबित कर दिया गया है? यहाँ पर ऑप्शन बी रूस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है श्रीलंका में सिविल वार कब समाप्त हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन सी दो हज़ार नौ राइट आंसर है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किसका परिणाम है? तो यहाँ पर option A GATT right answer है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस में हुई थी। नेक्स्ट यहाँ पर उत्तर दक्षिण संवाद का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है नई अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की स्थापना के लिए उत्तर के विकसित और दक्षिण के विकासशील देशों के बीच संवाद। नेक्स्ट है खाड़ी युद्ध किन दो देशों के मध्य हुआ? तो यह इराक और कुवैत के बीच हुआ था। नेक्स्ट है द्वितीय पर्शियन खाड़ी युद्ध कब प्रारंभ हुआ? तो यह दो हज़ार तीन में हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर यूरोपियन यूनियन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट है शंघाई सहयोग संगठन का आतंकवाद विरोधी ढांचा स्थित है, तो यह ताशकंद में है। नेक्स्ट यहाँ पर रंगभेद का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है नस्ल आधारित भेदभाव। नेक्स्ट है युद्ध अभ्यास इक्कीस का संबंध निम्न में से किससे है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, अलास्का में संपन्न भारत अमेरिकी सैनिकों का संयुक्त अभ्यास। नेक्स्ट है युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज किस स्तर पर शुरू हुई? तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर है पलटन स्तर पर। नेक्स्ट है ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की प्रौद्योगिकी में निम्न में से किन दो देशों का संयुक्त प्रयास है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी भारत और रूस इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यूरो कितने देशों की आधिकारिक मुद्रा है? तो यह उन्नीस देशों की आधिकारिक मुद्रा है। नेक्स्ट यहाँ पर विश्व युद्ध द्वितीय के धुरी राष्ट्रों में निम्न में से कौन सा देश सम्मिलित नहीं था? तो यहाँ पर ऑप्शन बी सोवियत संघ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी, इटली और जापान की सामूहिक पहचान थी। तो यहाँ पर ऑप्शन बी धुरी शक्तियों के रूप में ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर निम्न में से कौन इटली का फांसीवाद तानाशाह था? यहाँ पर option C Benito Mussolini right answer है। नेक्स्ट है इटली ने निम्न में से किस राष्ट्र पर आक्रमण किया था जब लीग ऑफ नेशंस की दुर्बलताएं सामने आई? तो यहाँ पर option A Ethiopia right answer है। नेक्स्ट है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ग्रेट ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। तो यहाँ पर option B Winston Churchill right answer है। नेक्स्ट यहाँ पर ऑटो ट्रिगर तंत्र शब्दावली निम्न में से किससे संबंधित है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी, यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है निम्न में से किस देश की सरकार ने पेट्रोमोनेडा जो एक क्रिप्टो करेंसी है को विकसित किया? तो यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर है वेनेजुएला। नेक्स्ट है दिल्ली संवाद शब्दावली अक्सर समाचारों में प्रयोग होती है, ये भारत के साथ किसके संदर्भ में आती है? यहाँ पर option C ASEAN right answer है। नेक्स्ट यहाँ पर यूरोपीय स्थिरता तंत्र शब्दावली अक्सर समाचारों में सुनी जाती है का निम्न में से किसके साथ संबंध है? यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा यूरोजोन देशों को वित्तीय सहायता देने वाली यूरोपीय संघ की एजेंसी, यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है भारत में आने वाले रोहिंग्या मुस्लिम शरणार्थी मूल रूप से किस देश के हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन डी म्यांमार इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नागरिकता संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस निम्न में से किस समुदाय के लोगों को नागरिकता देने का प्रावधान करता है? तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नेपाल भारत से कब अलग हुआ? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ चार। नेक्स्ट यहाँ पर हमास किस देश की राजनीतिक पार्टी है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा गाजा। नेक्स्ट है मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब हुई? तो यहाँ पर ऑप्शन बी दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार मुख्यालय कहाँ है? तो यह जेनेवा में है। नेक्स्ट है महिलाओं पर चतुर्थ विश्व सम्मेलन उन्नीस सौ पचानवे में निम्न में से किस स्थान पर आयोजित हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा बीजिंग। नेक्स्ट यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन से देश आसियान प्लस थ्री में समाविष्ट किए गए हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर है चीन, जापान, दक्षिण कोरिया।
नेक्स्ट है, मॉन्टेस्क्यू ने किस देश की शासन प्रणाली का अध्ययन करके शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो यहाँ पर option C England right answer है। नेक्स्ट है, भारत के किस उपराष्ट्रपति ने प्रथम बार गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन सत्रहवें में भारत का प्रतिनिधित्व किया? तो यहाँ पर option A M Venkaiah Naidu right answer हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर शंघाई सहयोग संगठन का सचिवालय कहाँ है? तो यह बीजिंग में है। नेक्स्ट यहाँ पर भारत के किस प्रधानमंत्री ने आसियान देशों के साथ घनिष्ठ संबंध बनाने के लिए पूर्वी अवलोकन की नीति का अनुसरण किया? तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, पी वी नरसिंह राव। नेक्स्ट यहाँ पर पश्चिम की ओर देखो नीति का अनुसरण भारत के किस प्रधानमंत्री ने किया? तो यहाँ पर option B Manmohan Singh right answer है। नेक्स्ट है, पृथ्वी को बढ़ते तापमान से बचाने के लिए दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन जापान के किस नगर में संपन्न हुआ? तो यह जापान के क्योटो में हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस में कहाँ आयोजित हुआ? तो यह इटली में हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर जी ट्वेंटी लीडर्स समिट की दो हज़ार तेईस की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो यहाँ पर option A Bharat right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यू एन ई पी निम्न में से किस की अधिकृत एजेंसी है? तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ की है। नेक्स्ट है, दो और तीन जून दो हज़ार बाईस को अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण पर महत्वपूर्ण बैठक निम्न में से किस देश में आयोजित की गई? तो यहाँ पर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है स्टॉकहोम। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क संधि जो जलवायु परिवर्तन पर हुई थी को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है पृथ्वी सम्मेलन। नेक्स्ट है, ओजोन लेयर के संरक्षण के लिए निम्न में से कौन सी संधि हुई थी? तो यहाँ पर ऑप्शन ए वियना संधि राइट आंसर है। नेक्स्ट है, स्थायी जैविक प्रदूषण पर स्टॉकहोम संधि कब अस्तित्व में आई? तो ये दो हज़ार चार में आई थी। नेक्स्ट यहाँ पर जोहान्सबर्ग में दो हज़ार दो में हुए पृथ्वी सम्मेलन में निम्न में से कौन से बिंदु विचारार्थ सम्मिलित किए गए? तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, शीत युद्ध की समाप्ति के बाद से संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थिति निम्न में से किस प्रकार की है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी कमजोर राइट आंसर है। नेक्स्ट है, शीत युद्ध की समाप्ति के बाद क्षेत्रीय संगठनों की संख्या बढ़ी है क्योंकि यह माना जा रहा है कि, तो यहाँ पर ऑप्शन ए क्षेत्रीय स्तर पर समस्याओं का समाधान किया जा सकता है, यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, शीत युद्ध के बाद पूंजीवाद का वैश्विक प्रसार निम्न में से किस दिशा की ओर जा रहा है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी संपत्ति के अधिक ध्रुवीकरण की ओर, यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, विश्व बैंक ने विश्व स्तर पर निर्धनता रेखा के नीचे आने वाले जो मानक तय किए गए हैं उसके अनुसार निम्न में से किन्हें गरीबी रेखा के नीचे माना गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिन व्यक्तियों की आय एक डॉलर प्रतिदिन से कम है।
नेक्स्ट है, वैश्विक स्तर पर खाद्य असुरक्षा की समस्या से निपटने के लिए मई दो हज़ार बाईस में तीस देशों के विदेश मंत्रियों के साथ आयोजित वैश्विक खाद्य सुरक्षा कॉल टू एक्शन की बैठक की अध्यक्षता निम्न में से किसने की? यहाँ पर इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ तिरानवे और दो हज़ार एक में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर पहुंचे आतंकवादी हमले का निशाना निम्न में से किस पर था? तो यहाँ पर ऑप्शन सी अमेरिकी राष्ट्रपति क्लिंटन, यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको सभी हंड्रेड क्वेश्चनों के आंसर बताए हैं। यदि आपको किसी भी आंसर में डाउट हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियो नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।